दोस्तों, शॉपिंग के लिए ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स का इस्तेमाल तो आप सभी करते होंगे, पर क्या आपने कभी सोचा है कि आप जो भी सामान अपने फ़ोन या कंप्यूटर से order करते हैं वो बस एक क्लिक, I mean तीन चार क्लिक्स जो कि आप order करने के समय करते हैं, उसके बाद वो सीधा आपके घर तक कैसे पहुंच जाता है। तो आगे देखते रहिए इस video को। आज के इस video में हम बात करेंगे कि किसी भी online shopping प्लेटफॉर्म के बैक स्टेज में क्या-क्या होता है और आपका किया हुआ order आपके घर तक कैसे पहुंचता है। Hello friends, welcome to root two, a channel where you will get everything. तो आइए देखते हैं। तो सबसे पहले आपको ये जानना होगा कि चाहे कोई भी online shopping प्लेटफॉर्म्स हो, चाहे वो flipkart हो, अमेज़ॉन हो, myntra हो, उस पर ये कंपनीज खुद सामान नहीं बेचती है। आई I mean mean, अगर हम अमेज़ॉन का एग्जांपल लेते हैं तो अमेज़ॉन खुद अपने website पर वर्लपूल या गोदरेज का फ्रिज नहीं बेच सकती है। हाँ, अगर वो अपना ही ब्रांड का कोई सामान है तो उसको बेच सकती है। यानी कि अगर अमेज़ॉन ब्रांड का अपना कोई सामान है तो वो अमेज़ॉन डायरेक्टली अपने website पर बेच रही है, पर इसके अलावा वो दूसरे किसी भी ब्रांड का सामान खुद नहीं बेच सकती है। वो या flipkart या चाहे दूसरा कोई भी online shopping प्लेटफॉर्म हो, वो एक बहुत बड़ा मार्केट है जहाँ पर अलग-अलग दुकानदार आते हैं और अपना सामान बेचते हैं। अब वो दुकानदार एक इंडिविजुअल सेलर हमारी आपकी तरह हो सकता है या फिर एक ब्रांड ऑनर हो सकता है जिसका कि अपना खुद का ब्रांड हो। और जो भी आदमी या ब्रांड्स इन प्लेटफॉर्म्स पर अपना सामान बेचते हैं उनको सेलर के नाम से इंडिकेट किया जाता है। जो कि अगर आप किसी भी product के डिस्क्रिप्शन की तरफ स्क्रॉल करते हैं तो वहाँ पर सेलर का नाम लिखा हुआ मिल जाएगा। इन प्लेटफॉर्म्स पर कोई भी अपना सामान बेच सकता है। इसके लिए बस उस दुकानदार को या ब्रांड को सेलर के तौर पर रजिस्ट्रेशन करना होगा। जैसा कि हम कस्टमर के तौर पर सामान खरीदने से पहले साइन अप करते हैं, बस जब भी आप सेलर के तौर पर रजिस्ट्रेशन करते हैं तो उसके लिए कुछ डॉक्यूमेंटेशन की भी ज़रूरत पड़ती है, जो कि कस्टमर के तौर पर साइन अप करने के समय बिल्कुल भी नहीं पड़ती है। उसके बाद उस सेलर को जो भी product बेचना है उसकी एक अच्छी सी फ़ोटो खींच के और उस product के इंफॉर्मेशन के साथ इन प्लेटफॉर्म्स पर अपलोड करना होता है, जिसको कि लिस्टिंग प्रोसेस के नाम से जाना जाता है, जिसमें कि कोई भी सेलर अपना product online shopping platforms पर लिस्ट करता है और एक अच्छा सा कैटलॉग तैयार करता है, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर उसके product के तरफ अट्रैक्ट हो। और कोई सेलर ये सारे काम अगर खुद नहीं कर सकता है, जैसे कि फ़ोटो खींचना या इंफॉर्मेशन अपलोड करना, तो इन प्लेटफॉर्म्स का एक टीम भी होता है जो कि इन सभी कामों में सेलर की हेल्प करता है।
एक बार अगर सेलर का प्रोडक्ट लिस्ट हो गया तो उसके बाद वो प्रोडक्ट बेचने के लिए तैयार हो जाता है। अब कस्टमर के तौर पर जब भी हम किसी प्रोडक्ट के लिए अपना ऑर्डर प्लेस करते हैं तो उस सेलर को नोटिफिकेशन जाता है जिसका कि वो प्रोडक्ट है, जिसके बाद कि वो सेलर उस प्रोडक्ट को पैक कर देता है और जो भी पैकेजिंग मटेरियल होता है वो सेलर को खुद खरीदना होता है। अब जिस भी पैकेजिंग मटेरियल पे कंपनी का लोगो लगा होता है उसे कंपनी से ख़रीदना पड़ता है, वरना सिंपल वाला आप बाहर से भी ख़रीद सकते हैं। आप जो भी प्रोडक्ट रिटर्न करते हैं तो उसका बॉक्स फट चुका होता है, तो जब वो प्रोडक्ट सेलर के पास वापस जाता है तो उसका जो भी पैकेजिंग मटेरियल का कॉस्ट होता है वो सेलर का लॉस होता है, क्योंकि फिर अगर उस सामान को रिपेयर करके या फिर किसी दूसरे कस्टमर को बेचना है तो फिर नए पैकेजिंग मटेरियल में बेचना होगा और जो पुराना फटा हुआ वाला है वो चला जाएगा कबाड़ में। अब हर कंपनी का एक कुरियर पार्टनर होता है जो कि उस कंपनी के सारे शिपमेंट्स को हैंडल करता है। अब ज़रूरी नहीं है कि किसी कंपनी का एक ही कुरियर पार्टनर हो, एक से ज़्यादा भी हो सकता है। ये इस बात पर डिपेंड करता है कि वो पार्टनर कितना बड़ा है। तो जब सेलर प्रोडक्ट को पैक कर देता है तो कुरियर पार्टनर या लॉजिस्टिक उस प्रोडक्ट को सेलर के पास से पिक करता है और कस्टमर तक deliver कर देता है। अब सेलर तीन तरीके से अपना सामान deliver कर सकता है। पहला तरीका है कि लॉजिस्टिक सेलर के पास से कुरियर पिक करेगा और कस्टमर तक deliver कर देगा। दूसरा तरीका है कि सेलर खुद किसी कुरियर पार्टनर के हेल्प से अपना सामान कस्टमर तक सेंड करेगा। और तीसरा तरीका है कि एक फुलफिलमेंट सेंटर होता है जिसमें सेलर अपना सामान भेज देता है। उस फुलफिलमेंट सेंटर में उस कंपनी के एम्प्लॉय होते हैं जिसका कि वो फुलफिलमेंट सेंटर है। जैसे कि अगर अमेज़ॉन का फुलफिलमेंट सेंटर है तो उसमें अमेज़ॉन के एम्प्लॉय होंगे और अगर flipkart का है तो flipkart के एम्प्लॉय होंगे। फुलफिलमेंट सेंटर एक बड़े से वेयर हाउस की तरह होता है जिसमें कि अगर सेलर चाहे तो अपना सामान भेज के स्टोर कर सकता है और जब भी उस सामान के लिए ऑर्डर प्लेस होगा तो उस फुलफिलमेंट सेंटर का जो एम्प्लॉय है वो उस सामान को पैक करेगा और लॉजिस्टिक या कुरियर पार्टनर के थ्रू कस्टमर तक deliver कर देगा और उसके बाद का जो आफ्टर सेल सर्विस है वो भी प्रोवाइड करेगा, जिसमें कि सेलर को बस अपना सामान लिस्ट करना पड़ता है और फुलफिलमेंट सेंटर तक भेजना पड़ता है। उसके बाद का जो भी प्रोसेस होता है जैसे कि packaging, shipping, return, cancellation, after sale service, ये सभी फुलफिलमेंट सेंटर के एम्प्लॉय ही हैंडल करते हैं। आपने शॉपिंग करते वक्त अक्सर देखा होगा कि किसी प्रोडक्ट के नीचे फुलफिल्ड बाय अमेज़ॉन लिखा होता है, तो इसका मतलब है कि वो सामान फुलफिलमेंट सेंटर से ही आया है। अब अगर कोई सेलर अपना सामान इन फुलफिलमेंट सेंटर्स में भेजता है तो amazon prime टैग उसमें अपने आप लग जाता है, या फिर flipkart assured टैग अपने आप लग जाता है, या फिर उस सेलर का कस्टमर सर्विस अच्छा है, वो अपने प्रोडक्ट को जल्दी शिप कर देता है, या फिर बहुत सारे क्वालिटी चेक्स के बाद नॉर्मल सेलर को ये टैग्स मिलता है। अब आपने अक्सर अपने आसपास देखा होगा कि अगर किसी बंदे का मार्केट है तो वो उसमें खुद दुकान नहीं खोलेगा, बल्कि उसका एक रिश्तेदार उस मार्केट में सबसे बड़ा दुकान खोल के बैठ जाएगा। ठीक ऐसा ही इन online shopping प्लेटफॉर्म्स के साथ भी होता है। इन पर शॉपिंग करते वक्त आपको एक ऐसा सेलर मिलेगा जिसके पास लगभग हर सामान होगा, हर अच्छा से अच्छा सामान और जो भी एक्सक्लूसिव सामान होगा, यानी कि जो सामान सिर्फ इन्हीं प्लेटफॉर्म्स पर मिलता है वो उसी सेलर के पास होगा। और कोई भी नया सामान सबसे पहले उसी सेलर के पास आएगा और सबसे कम कीमत पर भी आपको उसी सेलर के पास वो सामान मिलेगा। तो ऐसे सेलर्स को वही कंपनी फंड प्रोवाइड करती है या फिर वो सेलर इन कंपनीज से किसी न किसी तरीके से जुड़ा होता है जिस पर कि वो सामान बेच रहा है। अब ऐसा इसीलिए क्योंकि इंडिया में गवर्नमेंट का रूल है कि वो कंपनी खुद सामान नहीं बेच सकती है जिसका कि वो प्लेटफॉर्म है। इसके साथ ही गवर्नमेंट का ये भी रूल है कि अगर उस सेलर में कंपनी का बहुत बड़ा हिस्सा है तो भी वो सेलर उस कंपनी के वेबसाइट पर अपना सामान नहीं बेच सकता है। अब जब प्रोडक्ट deliver हो जाता है और पेमेंट रिसीव हो जाता है तो वो कंपनी अपना कुछ कमीशन काट लेती है जो कि अलग-अलग प्रोडक्ट पर अलग-अलग रेट से लगता है और वो प्रोडक्ट के साइज, वेट और डिलीवरी डिस्टेंस के हिसाब से चेंज होते रहता है। और उसके बाद जो भी अमाउंट बचता है वो सेलर के अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। किस प्रोडक्ट पे कितना कमीशन लगता है और वो किस किस रेट से लगता है, किस किस चीज़ का लगता है, ये सब आप जाके उन वेबसाइट्स पर चेक कर सकते हैं। आप वहाँ पे प्रोडक्ट का अमाउंट डालेंगे और वो कैलकुलेशन करके आपको प्रॉफिट भी बता देगा। अब कोई भी एक सेलर होता है तो वो ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ एक ही वेबसाइट पे अपना सामान बेचता है, बल्कि वो मल्टीपल वेबसाइट्स पे रजिस्टर करके रखता है और हर वेबसाइट पे अपना सामान बेचता है ताकि उसको ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट हो और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक उसका सामान पहुँचे। इसका एक और तरीका है कि वो सेलर अगर चाहे तो अपना खुद का वेबसाइट बना सकता है और उस पर भी अपना सामान बेच सकता है, पर उसके लिए सबसे पहले उस वेबसाइट के मार्केटिंग में उसको बहुत सारा पैसा खर्च करना होगा ताकि लोग उस वेबसाइट तक जाएँ और उस पर शॉपिंग करें। पर यह बहुत ज़्यादा टफ वर्क है क्योंकि इसके लिए सबसे पहले आपको अपने वेबसाइट का बहुत बड़ा एडवर्टाइजमेंट करना होगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग उस तक पहुँचे। इससे अच्छा है कि आप जो पहले से ही बड़े बड़े वेबसाइट्स अवेलेबल हैं जैसे कि flipkart, अमेज़ॉन, myntra, स्नैपडील और भी बहुत सारे वेबसाइट्स अवेलेबल हैं, तो लोग उनके बारे में पहले से ही जानते हैं और इन पर सामान बेचना ज़्यादा आसान हो जाता है क्योंकि लोग पहले से ही इन पर शॉपिंग करने जाते हैं।
बस आपको रजिस्टर करना होता है और आपका सामान बिकने लगता है। तो अगर आप एक सेलर हैं या फिर ब्रांड ऑनर हैं तो आप आसानी से इन वेबसाइट्स पर अपना सामान बेच सकते हैं और पूरे देश भर में या फिर पूरे दुनिया भर में अपना प्रोडक्ट पहुँचा सकते हैं, जो कि आप कोई फिजिकल दुकान खोलकर नहीं कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे कस्टमर्स का नंबर लिमिटेड होगा। पर इन प्लेटफॉर्म्स पर कस्टमर का कोई भी लिमिटेशन नहीं है। कोई भी आदमी पूरे देश भर में या फिर पूरे दुनिया भर में कभी भी शॉपिंग कर सकता है और आपका प्रोडक्ट खरीद सकता है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप जान गए होंगे कि online shopping प्लेटफॉर्म्स कैसे काम करते हैं। तो बस आज का ये वीडियो यहीं पे ख़त्म होता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसे ही नॉलेजफुल वीडियोज़ hindi में देखने के लिए। और साथ ही नीचे कमेंट्स में लिखकर ज़रूर बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा।